नमस्कार दोस्तों निखिल कंप्यूटर जवलपूर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता है और हम बता दें आपको कि केंद्री बिद्याले पहली क्लास एड्मिसन के लिए नियम पुस्तिका जारी कर दी गई है उसमें इन्होंने समय सारनी जारी कर दी है बहुत से समय से इंतजार था सबको कि केंद्री बिद्याले पहली कच्छा के लिए रजिस्ट्रिशन कपसे प्रारम होंगे तो केंद्री बिद्याले द्वारा इसकी समय सारनी जारी कर दी गई है तो पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो चलिए हम अपना पीडियो स्टार्ट करते हैं आप देख सकते सामने एक पीडियाप खुली हुई है यह केंद्री बिद्याले ने अपना सेड्यूल फोर एड्मिसन जारी कर दिया गया है इसके लिए प्रवेश के लिए जो विग्यापन है वो 25 मार्च 2023 को जारी कर दिया जाएगा फॉम भर माले गी वो आपकी 17 अप्राल 2023 को सामको 7 वजे तक रहेगी तो आप सेकेंड लिस्ट जो जारी की जाएगी 28 अप्राल 2023 को तथा अन्चेयन सूची चार मईए 2023 को जारी कर दी जाएगी तो ये इनकी चैन सुची इन्होंने अपनी समय सारणी जारी कर दी गई है ये फॉर्म ऑनलाइन भरना प्रारम होंगे इसकी लिंक आपको हमाई डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इसकी डिस्क्रिप्शन में हमाई द्वर आपको लिंक दे दी जाएगी कहां से इसका फॉर्म आपको भरना है कैसे भरना है और जब भी ये फॉर्म भरना प्रारम होंगे तो वीडियो के माध्यम से हम आपको फॉर्म भरने की पूरी प्रोसेस भी आपको बता देंगे तो ये पूरी दो पेज की इनकी PDF है ये आप देख सकते हैं कच्छा पहली किलावा अन्य कच्छाओं में प्रवेश के लिए आपको सीधे ओफलाइन प्रोसेस से फॉर्म भरना पड़ता है वो सीधे आपके स्कूल से भरे जाएंगे आप देख सकते अन्य कच्छाओं के पंजी करन ओफलाइन मोड पे होते हैं सिफ पहली कच्छा के लिए आपको ऑन्लाइन रेजिस्टेशन करना पड़ेगा वहीं अन्य कच्छाओं के लिए आपको आफलाइन मोड के तहत सीधे स्कूल में जाते संपर्ख करना पड़ेगा तो ये जारी कर दी गई है चेहन सूची समय सार ने जारी कर दी गई है तो आप सभी जो भी फॉम भरना चाहते हैं वो सभी 27 मार्ज तक का इंदजार करिए 27 मार्ज 2023 से कच्छा पहली के लिए केंद्री विद्याले के फॉम भरना प्रारम कर दिये जाएंगे तो वीडियो को हैं मियाई पर समाप्त करते हैं और हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो हमाई वीडियो को लाइक और हमाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए साथ ही साथ अपने मित्रों को भी निखल कंप्यूटर जबलपूर से अबस्य जोड़वाईए जिससे उन तक भी समस्चानकारियां पहुँच सके तो इसी के साथ हम विड़ा लेते हैं मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद